हाई दोस्तों एक और बार आप सबस्क्राइबर जो आपके साथ वीडियो देखते हैं उन्होंने ही एक अपनी सक्सेस टोरी भेजी है अगर आपको याद होगा तो मैंने कहा था सपोर्ट एंड रिजिस्टेंस वाले वीडियो में और दूसरे टूल वाले वीडियो में भी कि कम से कम पचास ट्रेड लें आप सपोर्ट एंड रिजिस्टेंस में मैंने कहा था कि पचास ट्रेड हफ़ते का कम से कम लें तब आपको एक आईडिया आएगा कि किस तरह से चलता है और आपको एवरेज दिखेगा कि किस तरह से ये बैतर इन से चलता है तो मेरे कहाल से बह मुझे मेल आया केमचो सर और यह मेल उनका इस प्रकार से था मुझे यह बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि मैंने आपके बनाया हुए पिवोट सपोर्ट एंड डेजिस्टन्स टूल से बहुत ही अच्छा प्राफिट किया यह तूल मैंने नहीं बनाया एनिवेस मैं आपको मेरा एकाउंट का स्टेटमेंट सेंड कर रहा हूँ मैं यह स्टेटमेंट यूट्यूब पर भी अप्लोड करना चाता हूँ ताकि लोगों को मेरा स्टेटमेंट देकर मोटिवेशन मिले लेकिन यूट्यूब पर मेरे स्टेटमेंट की फाइल अटेच नहीं हो रही है so please help me and thank you so much for profitable tool तो उनका mail आया तो मैंने का कि चलो excited होकर मैंने भी उनका statement देखा और उनका statement कुछ इस प्रकार से था ये देखिए दोस्तों शुरुआत उन्होंने की 78 तारिक को 500 डॉलर गये और उन्होंने शुरू किया 0.05 के trade से money management के इसाब से बहुत रिस्की काम है और उन्होंने कितने simultaneous trade लिये थे वो भी मुझे पता नहीं है तो मैं बस आपको ये statement दिखाना चाता हूँ थोड़ी चीजें इसमें fine tune करना चाता हूँ और आपको encourage चकरना चाता हूँ तो ध्यान से देखिएगा उन्होंने क्या किया आकर 0.05 मतलब micro load 5 micro lot उन्होंने लिया euro JPY में किया उन्होंने और उन्होंने शुरुआत कि अपने trade की पहला उनका loss हुआ दूसरा उनका loss हुआ आधे से ज़्यादा लोगों के तो यहीं पर हालत tight हो गई होती कि continuously दो loss हो जाता है तो आदमें को लगता है पता नहीं यह नहीं चलेगा अब इसको छोड़ो को यह दूसरी चरफ चलते हैं दोस्तों ऐसा नहीं होता है law of averagesy actually जीतता है अंत में जब तक कि आप mechanically trade ना करो आप system को follow to the T ना करो तब तक आप किसी भी चीज में आप profit नहीं कमा सकते हैं तो उन्होंने लगाता ट्रेड किये 0.05 को उन्होंने exceed नहीं किया हर बार उन्होंने अगर आप देखोगे तो stop loss और take profit उन्होंने लगाया और resistance के आज़े बाज़े में action है उनका जो कुछ भी interpretation था interpretation भी कोई ऐसा नहीं कि पूरा प्रैक्टिस करके समझ कर वो 15 साल से करनी रहे हैं उनका जो interpretation था उस टाइम पर लगा कि इस तरह से जा सकता है उन्होंने support और resistance के आज़े बाज़े में base करकर उन्होंने continuously trade लेना शु उन्होंने इतना उनको effect नहीं कि आप देख सकते हो उनका account इस तरह से हैं यहाँ पर देखिए continuously एक के बाद एक point 49 का loss मतलब समझों कि यहाँ पर 10 point का loss है यहाँ पर 20 point का loss है दूसरा 20 point का loss है तीसरा 7 point का loss है दूसरा 9 point का loss है continuous यहाँ पर loss होने के बावजूद उन्होंने continuous इसको बरकरार रखा सिस्टम को फॉलो किया देखने के लिए कि क्या होता है दोस्तों याद रखेगा आप दुनिया का कोई इंडिकेटर ले लो कोई सिस्टम ले लो जब तक आप उसको मेकैनिकली फॉलो नहीं करोगे कंसिस्टंटली पचास सौ ट्रेड उसके बेस नहीं करोगे तब तक ना आपको उसके बारे में कुछ समझ में आएगा ना आप उसको फाइन ट्यून कर सकते हो दूसरा उस पर आपको confidence नहीं आएगा और तीसरा आप emotional बिना हुए अगर आपको ट्रेड करना है दोस्तों तो आपको मेकैनिकली ट्रेड करना पड़ेगा बिना इसको personal लिए बिना इसको interpret किये बिना इसको समझे राइट कुछ ज़्यादा समझना भी बहुत बड़ा problem है दोस्तों life में क्या चलो ठीक है मैं मानता हूँ कि support and resistance में action होता है मैं support के उपर buy कर रहा हूँ मैं resistance के नीचे sell कर रहा हूँ कोई support अगर resistance बन गया तो मैं sell कर रहा हूँ कोई resistance अगर support बन गया तो मैं buy कर रहा हूँ बस उन्होंने लगातार किया totally मैंने इसको गीना ये almost like 60 trades हैं ये जो closed trades हैं और एक अच्छी बात उन्होंने की जो मुझे बहुत अच्छा लगा और वो है ये देखिया cancelled trades भी हैं उन्होंने buy limits लगाए जब उन्होंने देखा किसी pair में कि वहाँ पर आजू बाजू में शायद support के पास अभी तक आया नहीं है तो उन्होंने limit orders डाले हुए है जिसकी वज़े से क्या है कि अगर वो cancelled हो जाता है मतलब वहाँ पर तक हमारा अंदाजा सही नहीं था या वहाँ तक market वहाँ पर आया नहीं market नो support को test नहीं किया या उस resistance को test नहीं किया तो इस प्रकार से हम false trade में गुसने से मजधार में बीच में गुसने से हम बच जाते हैं अब देखिए यह सारा मिला कर इसमें positive भी है negative भी है और continuously उन्होंने इतने trade किये 70 trades किये है और अंत में उनका profit ये है देख रहाँ आपको 467 dollars का उनका profit है उन्होंने शुरुआत की थी 500 dollars है और अभी उनका profit है 467 और उन मेरे ख्याल से 4 दिनों के अंदर 8, 9, 10, 11 तो एक हफ़ते का trading है ये और एक हफ़ते के trading में उन्होंने continuously support and resistance पर उन्होंने 75 trade लिए अब ये 60 trade है इसमें आपने देखा कि इतना profit हुआ है तो मैंने देखा कि कुछ में उन्होंने actually stop loss नहीं लगा है जैसे कि यहाँ पर है यहाँ पर है और मैंने एक दो trades देखे थे उपर है मेरे ख्याल से 4-5 trade है जो इस 60 trade हों में मेरे ख्याल से यह देखी यहाँ पर है यह देखी यहाँ पर है यहाँ पर है और यहां पर है तो उन्होंने कुछ ट्रेट में स्टॉप लॉस नहीं लगाया तो मैंने उनको पूछा कि आपने स्टॉप लॉस क्यों नहीं लगाया तो उन्होंने का कि मैं भूल गया था तो मेरा जवाब था कि भाई अगर आप टेक प्रॉफिट लगाना भूलते नहीं हो तो stop loss लगाना क्यों भूलते हैं कि कुछ में उन्होंने take profit लगाया देखें यहां पर उन्होंने take profit लगाया लेकिन stop loss नहीं लगाया anyways तो कहने का मतलब की thankfully I am very thankful to this friend of mine कि जिन्होंने ये कम से कम dedicatedly, religiously किया इस चीज़ को तब उनको अभी जाके confidence है के नहीं ये तो बड़ा simple है मैं support and resistance पे काम करूँगा तो मैं अच्छा काम कर सकता हूँ अब इनके कुछ trade open है अब मैं ध्यान आपका केंदरित करना चाहूँगा एक बहुत ही important aspect पे 467 का profit है minus 198 का loss चल रहा है ठीक है अभी फिलहाल floating profit and loss में और loss का reason क्या है ये देखिए minus 129 जो है वो GBP-JPY में है GBP-JPY में trade नहीं करना चाहिए GBP-JPY का PIP calculation ही completely अलग रहता है वो एक का 5 उसमें आता है अगर आप मेंसे किसी ने ध्यान दिया होगा देखेंगे तो बहुत ही volatile चलता है जब पहली बार मुझे पता नहीं था कि GBP-JPY कैसा चलता है मैंने इसमें standard lot मार दिया था और मेरा सीधा कुछ 90 loss में खुला था तो बहुत ही एक महारती पैर है यह इसमें trade नहीं करना चाहिए ना करो तो बहतर है लेकिन सबसे important चीज दोस्तों यहां पर देखिए यह 129 क्यों है क्योंकि stop loss नहीं लगाया यह दूसरा उसके नीचे जो है 51 क्यों है क्योंकि stop loss नहीं लगाया दोस्तों याद रखेगा यह मैं उस राक्षशों की बात कर रहा था कि जो आपके 70 trade के profit को यह आराम से 4-5 लोग आकर खतम कर सकते हैं दोस्तों stop loss और take profit दोस्तों बहुत महत्वपूनट चीज है take profit भी आप आराम से करो तो चले लेकिन stop loss दोस्तों बहुत ही important चीज है याद रखेगा अगर यह दो मिलकर 180 तक का अगर आपको loss करवा सकते हैं तो सोच कर देखिए कि 460 करने के लिए आपको दूसरे 2 चाहिए या यह अभी नीचे गिरना शुरू हो जाए तो भी मेरे क्याल से 460 खतम हो सकता है दोस्तों तो याद रखना है यह अपनी सीख है कि stop loss नहीं रखेंगे तो इन्होंने बहुत ही timely मुझे यह वीडियो भीजा क्योंकि अभी stop loss के अपनी discussion हो रही है तो stop loss में मैंने बताया था कि हम उस video game के खेलने वाले बच्चे की तरह हैं कि जो धिरे धिरे करके चोटे चोटे राक्षष मार के चौथा level जाता है और वहाँ पर एक बड़ा राक्षष आता है यह इसकी तरह बिना stop loss के और हमें खतम करके चला जाता है तो यह एक सीख है तो मैंने उनसे कहा कि यार यह आपने ऐसा क्यों किया आपने यह stop loss क्यों नहीं लगाया तो उनका एक बहुत ही खुबसूरत जवाब है मैं वो जवाब आपको दिखाना चाहता हूँ तो मैंने दोस्तों उनको जवाब भेजा और मैंने कहा awesome भाई बहुत खूब लेकिन did you notice that the two trades without stop loss are your main losses मैंने कहा क्या भाई आपने notice किया कि वो जो दो trade है बिना stop loss के वो ही आपका सबसे major loss है तो भाई का जवाब था thank you sir जी sir मैंने जान बूझ के दो trade open रखे हैं ये देखने के लिए कि market कितना उपर जाकर नीचे आ सकता है ये भी मेरी practice का एक भाग है मैंने जितने भी trade डाले हैं उन सभी में मैंने stop loss और take profit set किया है लेकिन only two trade ही open रखा है ये भी मेरी practice का एक भाग है सुनते ही मेरी आँखों में पानी आ गया कि मैं भी इसी तरह से बाते करता था मैं भी ये ही कहता था loss लेना आपको train करना पड़ेगा अपने mind को अपने brain को अपने heart को कि भाई ये emotional काम नहीं है ये mechanical क्राम है जब तक आप mechanical होकर नहीं करेंगे दोस्तों तब तक यही problem होगा 70 trade मेरे positive में 60 trade मेरे positive में उन्होंने मिलकर बनाया 400, 60, 500 डालर का profit बनाया और सिर्फ मुझे 2 trade चाहिए या 6 trade चाहिए या 3 trade चाहिए जो completely मेरी उस पूरे मेहनत को उस हफते के पूरे काम को बेकार करके मुझे loss में खड़ा कर सकती है बहुत ही timely वीडियो था ये इसकी वज़े से मैंने आपके साथ share किया और एक बहुत ही important फीचर लाँच कर रहे हैं अपने एप में आने वाले हफते में प्रभू की कृपा से इफ पॉसिबल कोशिश कर रहे हैं रात दिन मैनत कर रहे हैं मैं वीडियो नहीं बनाता आप उदर contact नहीं करता है इसका मतब यह नहीं कि काम नहीं हो रहा है काम हो रहा है दोस्तों एक awesome एप में फीचर आने वाला है आप थोड़ा वेट कीजेगा competition अपना final stages में है 25 तारीक को मैं announce करूँगा और exciting prizes भी हैं लेकिन सिर्फ अपने subscribers के लिए क्योंकि आप उसको manage नहीं कर पाएंगे तो अगर आप अभी subscriber नहीं है तो बने 25 तारीक के बाद वाले subscriber को हम नहीं लेंगे और तयार रहिए देखते हैं आप कितना अच्छा trading कर पाते हैं मैं चाहता हूँ कि आप कुछ उसमें emotionally और trading psychology को सीखें so God bless you दोस्तों बहुत मज़ा आया thanks a lot उस भाई के लिए के जिनोंने मेरी बाद मान कर 50 की जगब 75 ट्रेड करके मुझे दिखाया आप लोगों से भी यही motivation मैं देना चाहूँगा कि please ट्रेड करें तभी तो आपको समझ में आएगा कि यह चलता है कि यह नहीं चलता है और नहीं चलता है तो हम उसको fine tune कर सकते हैं और अगर चलता है तो हम उसको follow कर सकते हैं दोस्तों may God bless you keep watching, keep learning, take care